और अरे किधर से है भाई?
इंडिया।
इंडिया कौन सा जगह?
बिजनौर।
बिजनौर?
यस।
किधर बिजनौर? मैं तो पहली बार सुना था।
यूपी बीस।
ओ यूपी के।
हम्म।
क्या नाम है आपका?
अब्दुल माजिद।
अब्दुल माजिद। अभी इधर कितना हुआ आया?
हम्म, तीन महीने।
तीन महीने हुए। अभी कार डिलीवरी में आया है। वो पर ट्रिप के हिसाब में आया या उससे फिक्स Salary में आया?
Fix salary.
Fix salary में आया। और ऑर्डर कितना मिलता है? अब दिन में कितना मारता है?
चौदह पंद्रह बारह भी रहता ऑर्डर के ऊपर रहता वो।
शिफ्ट कितना का? बारह घंटा का होता है या कितना कितना का है?
बारह घंटा तेरह घंटा।
ऐसा करके। और ये काम कैसा लगा? अच्छा है या बुरा है?
बस कुछ नहीं बोल सकते।
अभी मजबूरी है ना, करना पड़ेगा।
हम्म।
अभी फैमिली का जिम्मेवारी है ना, माँ बाप का खुश रखना पड़ेगा।
हम्म।
अब शादी बनाए नहीं बनाए?
नहीं।
नहीं बनाए।
नहीं।
अभी होने वाला बीबी के लिए भी थोड़ा गहना के लिए जुगाड़ करना पड़ेगा ना।
हाँ।
अभी आदमी लोग पूछ रहे वो बाइक में कौन बोल रहा है, बाइक में कौन बोल रहा है, कार में। कार में तो मेरे को लगता है अच्छा है। पार्किंग का कितना समस्या है,
नहीं। नहीं अच्छा है पार्किंग का बहुत समस्या आता फाइन भी मारता सुरता।
लेकिन चलने के लिए तो सेफ्टी तो है ना।
ये बाइक से सेफ्टी है कार में।
जैसा अब बाइक वाला का तो क्या होता है, वो रास्ता में चलने टाइम में वो बारिश होता है, इधर ठंडा में कितना बारिश होता है यार।
हम्म बहुत बारिश होता बाइक से रिक्स है।
बाइक से बेटर कार है, लेकिन कार का भी वो पार्किंग का
पार्किंग का प्रॉब्लम है।
पार्किंग का प्रॉब्लम है, उसीलिए अभी जो नया आने वाला जिस इंडिया का तो अभी खास मालूम नहीं है, आप पहले बार में इंडिया आपके साथ में वीडियो बना रहे हैं, लेकिन नेपाल से पूछ रहे हैं हम, मेरा दोस्त लोग और दूसरा पहचान वाला नहीं पहचान वाला मेरा टिकटॉक देखता है, एक बार कार वाला का वीडियो बनाएगा कैसा होएगा बोल के।
हम्म।
अभी हिंदी तो नेपाल में तो सबको मालूम है, उसीलिए बोल रहे हैं। अभी जो नया कार वाला इधर आने वाला चाहते आने वाला है, जो आने के लिए मन कर रहे हैं, वो लोग के लिए आप क्या संदेश देगा?
यस।
जैसा बोल दीजिए।
बस संदेश यही है कि अपना आओ तो फिक्स Salary में मत आओ। फिक्स Salary में प्रेशर रहता ऑर्डर के ऊपर आओ आना तो।
पर ट्रिप के हिसाब में, पर ट्रिप के।
पर टिप्स के हिसाब से। वो जितना तुम लोग मारोगे उतना तुम्हारा रहेगा।
हाँ
वो तुम्हारे ऊपर प्रेशर नहीं रहेगा मेरे को साढ़े चार सौ ऑर्डर माँगता चार सौ माँगता। जो मतलब मैनेजर रहता वो प्रेशर नहीं डालेगा।
हाँ हाँ। पर ट्रिप के हिसाब में आएगा तो बहुत अच्छा है ना ना पा पाँच सौ फीस छः सौ फीस में आएगा भी अच्छा ही होता है।
हम्म। हम्म। अच्छा है।
पेट्रोल कितना जाता है एक दिन में? कितना पेट्रोल का एक दिन फुल ये पेट्रोल डालेगा तो कितना चलता है?
दो दिन जाता।
दो दिन जाता है। फुल कितना पाँच केडी में फुल होता है?
हम्म। तीन केडी में।
तीन केडी में फुल होता है, दो दिन जाता है।
दो दिन जाता है।
और पर ट्रिप के हिसाब में आएगा तो सोलह सत्रह घंटा भी काम करता है।
वो तो फिर आप बंदा खुद करेगा।
हाँ, बंदा खुद करेगा। हम भी तो मैं भी।
भाई साहब अगर आप Oman जाना चाहते हैं तो Oman में आपको कितना Salary पे जाना चाहिए कि आपको वहाँ पे जाने के बाद आपको अफसोस ना हो कि हम कम Salary पा गए हैं। तो इसीलिए वीडियो को पूरा फुल वॉच कीजिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि आप कितना Salary पे जाना चाहते हैं, कितना Salary पे जाना चाहिए। मैं सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा इस वीडियो में। तो जाइए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने भाई को सपोर्ट कीजिए ताकि आपका भाई और भी अच्छी तरीके से आपको जानकारी दे सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर कभी भी Oman में जाना चाहते हैं तो भाई साहब अगर आप लेबर में जाना चाहते हैं तो आपको लेबर के काम में कम से कम आपको सौ रियाल आपको मिलना चाहिए Oman में। अगर सौ रियाल मिलता है तो आपको अच्छा बेनिफिट होगा और अच्छा मतलब कि आप आराम से घर पे बीस हज़ार रुपये आराम से भेज देंगे। अगर Oman में है तो सौ रियाल का बीस हज़ार बनता है, लेकिन आपको उसमें से खाना पीना भी है और ओवर टाइम चलेगा तो आपको और भी बेनिफिट हो जाएगा। Oman में सेवैया भी मिलता है कि अगर आप चार घंटा मतलब कि अगर सौ घंटा पूरा करते हैं तो आपको पच्चीस घंटा और मिलेगा। अगर पचास घंटा पूरा करते हैं तो उसमें से चार भाग कर दीजिएगा, उसका जो है साढ़े बारह घंटा आपको और मिलेगा। तो ऐसे करके सेवैया भी मिलता है Oman में। तो लेबर के काम में आ रहे हैं तो आपको सौ रियाल पे आना चाहिए। अगर आप इलेक्ट्रिशियन के काम में आ रहे हैं तो भाई साहब इलेक्ट्रिशियन के काम में आ रहे हैं तो आपको कम से कम 120 रियाल के नीचे नहीं आना चाहिए। अगर कोई कंपनी आपको 100 रियाल ऑफर करती है तो आपकी मर्जी है, आप जानेंगे कि नहीं जाएंगे, लेकिन मेरे हिसाब से आपको 120 रियाल पे आपको आना चाहिए और कंपनी का खाना भी होना चाहिए, तब आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। नहीं तो आप कंपनी का खाना नहीं रहेगा, अगर आप कम में आते हैं तो आपको बेनिफिट नहीं है। वहाँ पे क्लाइंट आपके साथ में जो भी बोले कि हमारे कंपनी में चलिए, आपको चार घंटा ओवर टाइम फिक्स मिलेगा, ये मिलेगा, वो मिलेगा, भाई साहब कुछ नहीं। जो आपके एग्रीमेंट पे लिखा है नौ घंटा का ड्यूटी है कि आठ घंटे का ड्यूटी है, वही सच्चाई है। वहाँ पे जा इतना तो आपको फिक्स है कि इतना मिलेगा। वहाँ पे जाने के बाद आपको दो घंटा मिलता है कि चार घंटा मिलता है, वो एक्स्ट्रा है, वो उसका लिखित नहीं होता है एग्रीमेंट में, वो कंपनी के ऊपर होता है। कंपनी काम रहेगा तो देगा, कंपनी काम नहीं रहेगा तो नहीं मिलेगा। तो इसीलिए जितने भी इलेक्ट्रिशियन हैं भाई साहब, आपको कम से कम 120 ओमानी रियाल पे आने चाहिए। अगर आप अच्छा इलेक्ट्रिशियन है, काम अच्छा बराबर मालूम है, तो आपको और Salary पे ज़्यादातर हो सके तो एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पचास जितना हो सके उतना पे आपको आना चाहिए।
तो ये हो गया इलेक्ट्रिशियन का। उसके बाद प्लम्बर का बात करते हैं। अगर प्लम्बर कोई है, यानी कि प्लम्बर उसको बोलते हैं जो पानी का काम करते हैं, पानी का पाइप उप लगाते हैं घर में, उसको बोलते हैं प्लम्बर। तो अगर प्लम्बर में आ रहे हैं तो सेम इलेक्ट्रिशियन जैसा ही है, क्योंकि टेक्नीशियन का काम इलेक्ट्रिशियन इलेक्ट्रिशियन को को आता है और टेक्नीशियन जो है प्लम्बर को भी बोलते हैं। तो सेम कैटेगरी है। 120 में आपको आना चाहिए, उससे कम में मत आइए भाई साहब। उससे कम में आएंगे तो आपको कोई बेनिफिट नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसीलिए 120 के ऊपर ही आए, 120 के नीचे मत आए। उसके बाद आपको फिनिशिंग कारपेंटर की बात करते हैं। फिनिशिंग कारपेंटर वो हैं जो घर में दरवाज़ा लगाते हैं, विंडो विंडो में जंगले में जो है दरवाज़ा लगाते हैं, मतलब कि लकड़ी का काम हमारे इंडिया में उसको बढ़ई बोलते हैं। तो बढ़ई के काम में अगर कोई भी आता है तो अगर अच्छा काम जानते हैं भाई साहब, पूरा काम मालूम है, तो आपको कम से कम आपको 130, 140, 150 रियाल में आपको आना चाहिए Oman country में। उसके नीचे मत आए, उसके नीचे आने पे आपको कोई फ़ायदा नहीं है। देखिए, अगर विदेश में कमाना है तो विदेश में पच्चीस हज़ार के ऊपर अगर कमा रहे हैं तो आपको अच्छा है। अगर पच्चीस हज़ार के नीचे हैं, बीस हज़ार पे है, तो भाई साहब हमारे इंडिया में काम की कमी है। बीस हज़ार आपको आराम से इंडिया में मिल जाते हैं, लेकिन लोग काम नहीं करते हैं, लोग काम करना नहीं चाहते हैं, इंडिया में काम खोजते नहीं हैं। इंडिया में भी काम है, इलेक्ट्रिशियन के काम में आपको आराम से बीस हज़ार मिल जाते हैं, प्लम्बर के काम में भी मिल जाते हैं। तो काम बहुत है। हमारे इंडिया में मकान नहीं बनता है, हमारे इंडिया में प्रोजेक्ट नहीं है, बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं। तो कभी भी Oman में अगर पच्चीस हज़ार कमाना है, पच्चीस हज़ार के ऊपर ही कमाना है तभी आए। पच्चीस हज़ार के नीचे अगर आप कमा पाते हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है, कोई मतलब कि विदेश में आने से कोई फ़ायदा नहीं है हमारे हिसाब से। उसके बाद जितने भी टेक्नीशियन हैं, एसी टेक्नीशियन हो गए भाई, अगर एसी टेक्नीशियन को काम मालूम है तो उनका मैं, मैं यही बोलूँगा कि आप 120 के ऊपर आए, यानी कि 150, 60 ऐसे करके आए। 120 के नीचे आते हैं तो आपको कोई बेनिफिट अच्छा नहीं मिलेगा, आप आराम अच्छा घर पे पैसा नहीं भेज सकते हैं। भाई साहब विदेश में अगर कोई आता है, इतना दूर आता है तो आपको अच्छा पैसा मिलना चाहिए। अगर अच्छा पैसा नहीं मिलता है तो विदेश में आप कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैं सारी इन्फॉर्मेशन दे दिया हूँ इस वीडियो में, तो जल्दी जाइए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने भाई को सपोर्ट कीजिए ताकि आपका भाई और भी अच्छे तरीके से आपको जानकारी दे सके। जय हिंद, जय भारत।